Welcome to my channel guys, स्वागत है आप लोगों का मेरे चैनल में। सो गाइस, आज की वीडियो हमारी ASTRA MICROWAVE PRODUCTS LTD पे है। तो गाइस, वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, कोई भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिस हो सकती है क्योंकि स्टॉक बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको आगे चल के मल्टी बैगर भी बना सकता है। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, अभी इसका प्राइस 597 पे चल रहा है। एंड गाइस, जैसे कि मैं आपको लाइक बताऊं, पिछले एक साल के अंदर इसने 168% का रिटर्न दिया है। एंड पिछले 6 मंथ में अगर आप देखोगे तो इसने 39% का रिटर्न दिया और कल के दिन जब मार्केट क्लोज हुई तो ये नियर अबाउट 10% का रिटर्न देकर क्लोज हुआ। गाइस देखिए, आपको पता है कि इलेक्ट्रिकल प्रोडक्ट बनाने वाली ASTRA MICROWAVE PRODUCTS LTD है, ठीक है। And Bharat electronics limited Ghaziabad BEL से मतलब इसको 385.58 करोड़ रुपए का एक नया ऑर्डर मिला है। गाइस, ये order medium power radar sub system की सप्लाई के लिए दिया गया एंड इस ऑर्डर को पूरा करने में लगभग 36 मंथ लगेंगे। गाइस, वहीं इसने ये बात 28 मार्च को बताई थी बाजार के अंदर, तभी इसके अंदर थोड़ा सा इतना बूम देखने को मिला था स्टॉक के अंदर। एंड जैसे कि हमने बताया आपको कि एक साल के अंदर इसने 168% का रिटर्न तो दिया, लेकिन जो उसकी चार्ट में उतार चढ़ाव है अगर आप देखोगे तो अगर आप उसको थोड़ा सा अगर नज़रअंदाज करो तो इसने नियर अबाउट 174% का रिटर्न दिया है। गाइस, मतलब एक साल के अंदर अगर किसी ने इसके अंदर लाइक, पहले ये 28 मार्च को ही 2023 में, आज से एक साल पहले गाइस दो हज़-, दो सौ सत्रह रुपये पे ट्रेड करा था, दो सौ सत्रह रुपये दो पैसे पे। अगर किसी ने इसके अंदर मतलब नियर अबाउट मोटा मोटा लगा लो पचास, अ, हज़ार भी लगाए होते तो उसका आज one lakh rupees sorry one lakh बन गया होता। गाइस, वहीं बी एस ई पे ये कभी 52 रुपीज़ पे था, अगर इस तरह किसी ने 1 लाख रुपए लगाए तो उसका 11 लाख रुपए बन चुका होता। तो मैं आपको यही कहूँगी कि स्टॉक काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, आप इस पर नज़र बनाकर चल सकते हैं। एंड इसका 52 वीक हाई जो देखने को मिलता है वो 690 रुपये देखने को मिलता है, लो इसका 217 रुपये है और 85 पैसे। मार्केट कैप ज़्यादा कुछ बड़ा नहीं है, 5600 करोड़ रुपये का देखने को मिलता है। गाइस देखिए, रीज़न बहुत सारे रहते हैं जो अगर आप उसको ध्यान में रखो, जैसे कि F I A D I market के अंदर आते हैं, खरीदारी करते हैं, फिर चले जाते हैं, ठीक है, कुछ बेचते हैं कुछ खरीदते हैं। कल के दिन एफ आई की जो खरीदारी हुई थी 188 करोड़ रुपए की हुई थी, तो डी आई की वहीं 2691 करोड़ की देखने को मिली थी। गाइस अगर आप देखोगे ना कि अगर ऑल ओवर इसका कारोबारी रिपोर्ट अगर देखोगे पूरा, तो डी आई ने 12,428 करोड़ रुपए का इक्विटी खरीदा एंड 9,736 करोड़ रुपए का इक्विटी बेचा। एंड वहीं एफ आई का अगर देखोगे कारोबारी सत्र तो उसने 24,808 करोड़ रुपए का इक्विटी खरीदा, ठीक है, शेयर खरीदे एंड 24,620 करोड़ रुपए के शेयर बेचे, तो उसका लगभग आपको मिनिमम प्राइस देखने को मिलता है, ठीक है, मिनिमम अमाउंट जो इसका देखने को मिलता है एफ आई का।
गाइस मैं आपको बता दूं कि मार्च 2024 की अगर बात करें तो इस महीने में मतलब डीआई ने लगभग 51,331 करोड़ रुपए की इक्विटी खरीदी है। ये मात्र फाइनेंशियल ईयर 24 के लिए एक महीने में सबसे अधिक है। फाइनेंशियल ईयर 2023-24 की अगर बात करें तो डीआई केवल दो महीने मतलब यानी कि मई 2023 और जुलाई 2023 में विक्रेता के रूप में रहे हैं। एंड उस समय भी इन्होंने देखा जाता है क्रमशः मतलब रिस्पेक्टिवली 1107 करोड़ रुपए एंड 2697 करोड़ रुपए पे के जो शेयर थे वो बेचे थे। गाइस अगर बात की जाए वहीं एफआई की इस बीच में मार्च के अंदर तो एफआई ने 4.093 अरब डॉलर की इक्विटी खरीदी एंड कुल मिलाकर एफआई ने फाइनेंशियल 24 में 26 मार्च तक 25.43 अरब अरब डॉलर के शेयर खरीदे हैं। मतलब कि फाइनेंशियल ईयर 24 में एफआई तीन महीने में यानी कि सितंबर, अक्टूबर एंड जनवरी 2024 में शुद्ध विक्रेता के रूप में रही है एंड उस समय इसने 2.18 अरब डॉलर एंड 2.65 अरब डॉलर एंड 3.30 14 अरब डॉलर की इक्विटी बेची सितंबर, अक्टूबर, जनवरी के अंदर। ठीक है, सो गाइज यही चीज़ें ध्यान में रखनी होती है जिसकी वजह से आप आगे इन्वेस्टमेंट का सोच के चल सकते हो। बाकी मैं आपको कहूँगी स्टॉक काफ़ी अच्छा है, इसके बारे में थोड़ा सा सोचिए, विचार करिए, विमर्श करिए, देन तभी इन्वेस्ट करके चलिए। चैनल पर नए हैं ना, लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बाय thank you, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।